हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं visvaa. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि माइक्रोसॉफ्ट excel में दिए हुई डेट में से day, month और ईयर अलग अलग कैसे करते हैं। अब यहाँ पर मान लीजिए कि इस दी हुई डेट में हमें यहाँ पर day, month और ईयर अलग अलग करना है, तो उसके लिए हम क्या फॉर्मूला लगाएंगे। तो सबसे पहले डे को अलग कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्लिक किया हमने इस सेल में और यहाँ पर हमने इक्वल टू टाइप किया। अब फार्मूला लगेगा DAY day का, ठीक है। उसके बाद टैब बटन प्रेस करिए, फार्मूला ओपन हो गया। अब यहाँ से हमें डेट सेलेक्ट करनी है, ये मैं डेट सेलेक्ट कर ली। ब्रैकेट यहाँ क्लोज करिए और इंटर बटन प्रेस कर दीजिए। तो देखिए 1 फरवरी है तो फर्स्ट यहाँ पे डेट आ गई। उसी तरीके से month में इक्वल टू टाइप करिए, MONTH month आ गया। टैब बटन प्रेस करिए, फार्मूला ओपन हो गया। अब यहाँ से उसी तरीके से डेट सेलेक्ट करिए और ब्रैकेट क्लोज करिए और यहाँ पर इंटर बटन प्रेस करिए। तो देखिए दूसरा महीना यानी कि फरवरी यहाँ पर आ गया। अब उसी तरीके से ईयर में इक्वल टू टाइप करिए, उसके बाद YEAR type करिए, उसके बाद नीचे देखिए ईयर का फार्मूला आ गया। टैब बटन प्रेस करिए, फार्मूला ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से फिर से हमने डेट सेलेक्ट करी और ब्रैकेट यहाँ पे क्लोज करते ही जब आप इंटर बटन प्रेस करेंगे तो ये देखिए ईयर यहाँ पर आ गया।